नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। जहां एक और बिहार में बड़ा तख्ता पलट हुआ देखने के लिए मिलता है कि जो नीतीश कुमार हैं वो एनडीए के साथ गठबंधन कर लेते हैं, तो वहीं आरजेडी न केवल सत्ता से बाहर हुई बल्कि यहां पर आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav पर ईडी का शिकंजा भी कसता हुआ नजर आया। इस दौरान आरजेडी ही नहीं बल्कि बिहार की सियासत में एक बड़ा भूचाल आता हुआ नजर आ रहा है, जहां एक और नीतीश कुमार अपने मुख्यमंत्री बनने की खुशी को जाहिर करते हुए नजर आ रहे हैं, तो वहीं आरजेडी समेत तमाम विपक्षी दल अपनी नाराजगी को जाहिर करते हुए भी नजर आ रहे हैं। इस बीच देखा गया कि lalu prasad yadav की बेटी RohiniAcharya एक्टिव मोड में नजर आए। नीतीश कुमार को लेकर जिस तरीके से खुले तौर पर RohiniAcharya ने अपना बयान दिया, कहती हुई नजर आती है कि कूड़ा कूड़ेदान में ही चला गया, अच्छा हुआ। अब आपको बता दें कि इस कड़े बयान के बाद RohiniAcharya की तरफ से एक और बड़ा कदम देखा गया। RohiniAcharya ने ईडी अधिकारियों को खुली धमकी दे दी है। वो कहती हुई नजर आती है कि अगर पापा को कुछ हुआ, अगर खरोच तक आई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ऐसे में क्या मान लिया जाए कि अब ईडी अधिकारियों को जिस तरह से यहां पर धमकाती हुई RohiniAcharya नजर आ रही हैं, क्या आरजेडी को अब संभालती हुई यहां पर RohiniAcharya नजर आ सकती हैं? जिस तरीके से वो एक्टिव मोड में नजर आ रही हैं और अब बार-बार राजनीतिक गलियारों में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि क्या यहां पर RohiniAcharya अब राजनीति में एंट्री लेती हुई नजर आएंगी। TajashwiYadav भले ही यहां पर कितने भी अच्छे तरीके से आरजेडी को संभाल रहे हों, लेकिन फिर भी बिहार में तख्ता पलट होने से TajashwiYadav रोक नहीं पाए। तो क्या अब यहां पर lalu prasad yadav आरजेडी की कमान अपनी बेटी RohiniAcharya को आने वाले समय में सौंपते हुए नजर आ सकते हैं? क्या लगता है आपको? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।